Hello friends, welcome to editorial analysis by Simplified Civil Services. आज दिसंबर थ्री को सिर्फ एक आर्टिकल डिस्कस किया जाएगा। एक आर्टिकल ही ऐसा लग रहा है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे डिस्कस करना चाहिए। द हिंदू में आया है। आर्टिकल है why C O P twenty eight summit focusing on health. Important article है, प्री और मेंस दोनों एस्पेक्ट से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। मैं आपको हाईलाइट करूंगा, प्लीज़ उसे नोट डाउन ज़रूर करिएगा। इसी के साथ अगर आपको हमारा editorialanalysis पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। आइए शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस। हमारा फर्स्ट आर्टिकल है why C O P twenty eight summit focusing on health. यह आर्टिकल द हिंदू में आया है। जी एस थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से, मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लाइमेट समिट यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है, फेवरेट थीम है। इससे रिलेटेड करंट अफेयर्स पे क्वेश्चन हमेशा यूपीएससी प्री या मेंस दोनों में पूछे जा रहे हैं। तो क्लाइमेट समिट के बारे में कोई भी करंट अफेयर्स आता है तो उसको अच्छे से पढ़ेंगे और हो सके तो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उसको आप लिख भी सकते हैं। बेसिकली जो समिट हो रहा है वो दुबई में हो रहा है। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स इसे ऑर्गेनाइज कर रहा है और सी ओ पी ट्वेंटी एट में ऑलमोस्ट यूएन के जितने मेंबर हैं head of the state participate कर रहे हैं, नेगोशिएशन चल रहा है। बेसिकली जो ये वाला सी ओ पी ट्वेंटी एट है ये इतना स्पेशल क्यों है? क्योंकि इसमें जो हेल्थ है वो सेंटर स्टेज पर है। फाइनली हेल्थ को क्लाइमेट के साथ जोड़कर देखा जा रहा है, क्लाइमेट चेंज के साथ। ठीक, तो हम इस आर्टिकल में इस क्लाइमेट हेल्थ नेक्सस के बारे में बातचीत करेंगे। क्यों आखिर हेल्थ सेंटर स्टेज पे आई है, इन टॉक्स में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं और क्या-क्या इश्यूज भी आने वाले हैं इन टॉक्स नेगोशिएशंस में, उसकी बात भी की जाएगी। आर्टिकल शुरू करते हैं। On December 3, for the first time in 28 years of climate change negotiations, the climate health nexus will be taken center stage at the United Nations Conference of Parties Summit in UAE. ठीक, तो यूएई में जो सीओपी हो रही है उसमें पहली बार, है ना, 28 सालों में जो क्लाइमेट टॉक्स हुई हैं उसमें पहली बार हेल्थ सेंटर स्टेज पे है और क्लाइमेट हेल्थ के नेक्सस के बारे में बातचीत की जा रही है। Unabated greenhouse gas emission are triggering extreme weather events, air pollution, food insecurity, water scarcity and population displacement, which in turn are altering the trajectory of vector borne diseases. तो बेसिकली क्या कहा जा रहा है, जो ग्रीन हाउस एमिशन है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, उसके कारण कई सारे इवेंट्स हो रहे हैं। For example extreme weather events आ रहे हैं, एयर पॉल्यूशन बहुत बढ़ चुका है, फूड इनसिक्योरिटी का इशू आ रहा है, वाटर स्कारसिटी, वाटर की कमी हो रही है और पॉपुलेशन को डिस्प्लेस करना पड़ रहा है। साथ ही में इसके साथ साथ वेक्टर बॉर्न डिसीजेस भी बहुत ज़्यादा पैदा हो रही है और ख़ासकर किस एरिया में, अफ्रीकन कंट्रीज़ में और ट्रॉपिकल रीजन में ये सारी डिसीजेस का जो इम्पैक्ट है वो और ज़्यादा बढ़ रहे हैं। अगर हम कोविड नाइन्टीन की बात करें तो कोविड नाइन्टीन के समय से ही हेल्थ को एनवायरनमेंट के साथ जोड़कर देखा जा रहा था। इसी समय में हमने वन हेल्थ अप्रोच की बात की थी, जिसमें एनिमल की हेल्थ, एनवायरनमेंट की हेल्थ और ह्यूमन की हेल्थ तीनों को एक साथ देखा जा रहा था। उसी तरीके से यहाँ पर भी अगर हम एनवायरनमेंट और हेल्थ को साथ में लेके चलते हैं तो कहीं ना कहीं क्लाइमेट चेंज के जो इम्पैक्ट हैं वो एनवायरनमेंट में आ जाएँगे। हम चाहेंगे कि क्लाइमेट चेंज ना ना के बराबर हो, ग्रीन हाउस एमिशन जो है ना के बराबर हो और उसके होने वाले जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं उसको कम से कम किया जाए, मिटिगेशन किया जाए। तो एनवायरनमेंट की जब भी बात करेंगे तो क्लाइमेट चेंज की बात आना ही है। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हेल्थ और क्लाइमेट चेंज एक दूसरे से रिलेटेड हैं। अफसोस की बात यह है कि अभी तक के हेल्थ सेंटर स्टेज में नहीं आया था क्लाइमेट टॉक्स में, लेकिन देर आए दुरुस्त आए और फाइनली अभी वाले सी ओ पी ट्वेंटी एट में हेल्थ सेंटर स्टेज में हमें दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं, टोटल दो ऐसे क्वेश्चन हैं जो इस टॉक्स में जो है करने की, एड्रेस करने की कोशिश की जा रही है। How public health can become a resilient to climate change, कैसे हम पब्लिक हेल्थ को रेजिलिएंट बना सकते हैं क्लाइमेट चेंज से जो होने वाले कॉन्सिक्वेंसेस हैं उससे। तो बेसिकली क्लाइमेट चेंज तो होना ही है, लेकिन हम कैसे लोगों की हेल्थ को जो है सुरक्षा कर सकते हैं, लोगों की हेल्दी रख सकते हैं, क्लाइमेट चेंज से जो होने वाले इम्पैक्ट हैं उसके इम्पैक्ट को कम कर सकते हैं, हेल्थ को रेजिलिएंट बना सकते हैं, फ्लेक्सिबल बना सकते हैं। ठीक, इसकी बातचीत यहाँ पर की गई है। पहला क्वेश्चन जो हम एड्रेस करने की कोशिश करेंगे वो ये है। दूसरा, इसी जो ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं इसे फाइनेंस कौन करेगा, दूसरा जो क्वेश्चन है वो ये एड्रेस किया जाएगा, who will finance this transformation. जो हम हेल्थ को रेजिलिएंट बनाने की कोशिश कर रहे हैं उसके लिए जो ट्रांसफॉर्मेशन के लिए जो पैसा लगेगा वो पैसा कौन देगा। India also highlighted the intricate link between the climate change and public health during health talks under its G twenty presidency this year. India ने जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी में भी क्लाइमेट और हेल्थ के बीच में, क्लाइमेट चेंज और हेल्थ के बीच में जो लिंक है उसको बताने की कोशिश की है, उसे एड्रेस करने की कोशिश की है।
नेक्स्ट बात करते हैं what can we expect from the health talks. जो COP UAE declaration on climate and health है, that includes dialogue on mitigating emission, health sector adaptation to climate change, mainstreaming of health into climate change policies and sticky question of climate financing for health. ठीक है, तो क्या-क्या चीज़ें होने की संभावना है, क्या-क्या एड्रेस करने की संभावना है। सबसे पहले तो मिटिगेटिंग एमिशन की बात करेंगे, है ना। एमिशन जितना कम से कम हो सके, अगर क्लाइमेट चेंज कम होगा तो हेल्थ पे होने वाले इम्पैक्ट ऑटोमेटिकली कम हो जाएँगे। दूसरा, अगर क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो जो उसके इम्पैक्ट हैं उसको कैसे कम किया जाए। मिटिगेटिंग में क्लाइमेट चेंज को कम करना है और एडेप्टेशन में क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को कम करना है, तो उससे होने वाले हेल्थ इम्पैक्ट को कम कैसे करेंगे? अगर हम हेल्थ जो है इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार रखते हैं तो, अगर हम वैक्सीन बना के रखते हैं तो हम एडाप्टेशन कर सकते हैं। Mainstreaming of health into climate policies, ये जो थर्ड मुद्दा रहेगा कि आपकी जो भी क्लाइमेट पॉलिसी बनेगी उसमें हेल्थ जो है सेंटर स्टेज में आने वाले समय में होना चाहिए और किस तरीके से हम फाइनेंसिंग कर सकते हैं एडाप्टेशन बनाने के लिए, इन सारी चीज़ों के बारे में बातचीत की जाएगी और इसी से रिलेटेड हमें रिजल्ट देखने के लिए मिल सकते हैं। जो डिक्लेरेशन है it recognises the need for climate mitigation, strengthening research on linkages between environment and climatic factor and anti microbial resistance. ठीक है, तो जो, अ, डिक्लेरेशन है उसमें कुछ चीज़ें हाईलाइट की है, उसमें से एक ये है कि हमें स्ट्रेंथनिंग करनी है रिसर्च, कौन-कौन सी लिंकेजेस में, एनवायरनमेंट और क्लाइमेट फैक्टर के बीच में linkage and mic anti microbial resistance के बीच में जो लिंकेज है, ये सारी चीज़ों को रिसर्च करने की बातचीत की गई है इस डिक्लेरेशन में। Intensify effort for early detection of zoonotic spillovers. ठीक है, तो ये क्या किया जा रहा है, कोविड नाइन्टीन जैसे वायरस की बात यहाँ पर की जा रही है। जैसे अभी निमोनिया का वायरस फैल रहा है, उसी तरीके से कोविड नाइन्टीन का वायरस, ऐसे कई सारे वायरस जो है एकदम से आने लगे हैं, तो इन वायरसों से कैसे डील किया जा सके इसके बारे में बातचीत की गई है। To prevent future pandemics. It does not mention pollution related harm और identify fossil fuel, coal, oil and gas as a driver of human health. हालांकि डिक्लेरेशन ने फॉसिल फ्यूल से रिलेटेड कोई भी चीज़ मेंशन नहीं की है जिससे हेल्थ ख़राब हो रही है। इसका मतलब एयर पॉल्यूशन वाला जो सेक्शन है, है ना, एयर पॉल्यूशन वाला जो डायमेंशन है वो कहीं कवर नहीं किया गया है इस डिक्लेरेशन में। इस तरीके से हम ऐसा इन्फरेंस निकाल सकते हैं। आगे बात करते हैं कंसर्न्स क्या-क्या हैं। जो पहला और मोस्ट इम्पॉर्टेंट कंसर्न है वो ये है, most G twenty country including wealthy industrial nation responsible for majority of historic greenhouse gas emission have failed to centre health in their climateaction.
अगर हम देखें जितनी भी जी ट्वेंटी कंट्रीज़ हैं, जी सेवन कंट्रीज़ हैं, वेल्दी नेशंस हैं, उसके एनडीसी उठा के देख लीजिए, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, उसमें कहीं भी हेल्थ सेंटर स्टेज पे नहीं है और ये अच्छी चीज़ भी नहीं है। Low and middle income countries like Burundi, Congo were found to be better at engaging with health concern in their NDCs. जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, पुअर कंट्री है, उन लोगों ने ये सारी चीज़ें अपने एनडीसी में हाईलाइट किए हैं क्योंकि उन्हें फेस करना पड़ रहा है, है ना। जितनी वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वहाँ पर ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल कंट्रीज़ नहीं है वो ज़्यादातर, है ना, ज़्यादातर टेम्परेट कंट्रीज़ हैं, वहाँ पर मच्छर वच्छर वाली बीमारी आती नहीं है, तो वहाँ लोग वैक्सीन भी नहीं बनाते हैं इसलिए, है ना। डेंगू की वैक्सीन अब जाके बन रही है, कोविड की वैक्सीन एक साल में बन गई क्योंकि यूएस को इम्पैक्ट हो रहा था, यूरोप में इम्पैक्ट हो रहा था, यू, यूएस यूरोप के लोग मर रहे थे, है ना। तो अपने पास इतना रिसोर्स नहीं है, डेवलपिंग कंट्रीज़ के पास इतना पैसा होता, इतना फाइनेंस होता, तो अपन लोग भी ऐसे कई सारी, अ, जो ट्रॉपिकल डिसीजेज़ हैं उनकी क्या कर सकते थे, वैक्सीन्स बना सकते थे, उससे रिलेटेड ड्रग्स बना सकते थे। तो इसलिए ये हमेशा से इग्नोर्ड रहा है। जितनी भी ट्रॉपिकल डिसीज़ है, वेक्टर बॉर्न डिसीजेस हैं, इसलिए ये सेंटर स्टेज में भी नहीं आया है। तो पहला क्या इशू हो गया हमारा कि हेल्थ कभी क्लाइमेट के एक्शन में वेस्टर्न कंट्रीज़ में और मैक्सिमम वेल्दी कंट्रीज़ में कभी भी जो है सेंटर स्टेज पे नहीं रहा है, और ये दुख की बात है। नेक्स्ट जो इम्पॉर्टेंट है वो है फाइनेंस से related. There is a matter of finance. Health crisis triggered by warning, uh, warming climate are expected to chart financial toll of around 2 to 4 billion annually by 2030. अगर हम देखें हेल्थ से होने वाली जो जीडीपी है उसको भी बहुत ज़्यादा नुक-, हेल्थ से है ना, जो हेल्थ लॉस हो रही है उससे जीडीपी का नुकसान होगा क्योंकि प्रोडक्टिविटी घटेगी। 2 से 4 बिलियन का हर साल जो है बाय 2030, 2030 के बाद से हमेशा ये लॉस हमें देखने के लिए मिल सकता है। Another estimate shows that 40% of climate related poverty would be due to direct health impact. Climate से रिलेटेड अगर पॉवर्टी की बात करें तो वो मेनली किसके कारण हो रही है, हेल्थ इम्पैक्ट के कारण हो रही है। अगर पॉल्यूशन ज़्यादा रहेगा तो क्या होगा, आपकी प्रोडक्टिविटी कम होगी, आपकी हेल्थ जो है ख़राब होगी बार-बार, है ना। सर्दी होना, कोल्ड होना, ये सारी चीज़ें लोग फेस कर रहे हैं, रेस्पिरेटरी डिसीजेस बढ़ रही हैं, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम भी बढ़ रही है, छुट्टियां बढ़ेगी, उनकी प्रोडक्टिविटी कम होगी, उनकी इनकम कम होगी, उन्हें जॉब से निकाल दिया जाएगा, तो पॉवर्टी भी बढ़ना शुरू हो जाएगी। तो बेसिकली कहीं ना कहीं <clears throat> फाइनेंस की बात करें या इकोनॉमिक डायमेंशन की बात करें तो वो ये है कि क्लाइमेट के कारण हेल्थ बहुत ज़्यादा लॉस होगी और उसके कारण कहीं ना कहीं फाइनेंशियल लॉसेस भी बहुत ज़्यादा हमें फेस करने हैं। अब इंडिया का क्या स्टैंड है ये समझ लेते हैं। अगर हम देखें बाय एंड लार्ज तो इंडिया वही जी ट्वेंटी कंट्रीज़ में आती हैं जिनके एन डी सीज़ में डायरेक्टली हेल्थ को सेंटर स्टेज नहीं दी गई। ठीक है, अगर देखें India N D Cs thus have far thus far have focused on reducing emission intensity, transitioning to non-fossil fuel sources and creating additional carbon sinks. But उन लोगों ने अभी तक के हेल्थ के बारे में कोई बात नहीं की है कि हम हेल्थ के जो, अ, सेक्टर है या हेल्थ, पब्लिक हेल्थ है उसे स्ट्रांग बनाएँगे या इंफ्रास्ट्रक्चर को और स्ट्रांग बनाया जाएगा। तो सेंटर स्टेज में कहीं पर भी नहीं है। इंडिया के एनडीसी की बात करेंगे हेल्थ, ठीक, ये इंडिया का भी अभी तक स्टैंड रहा है। हालाँकि इंडिया अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है और चाहता है कि जो है हेल्थ अब सेंटर स्टेज में आए, क्योंकि मेनली इंडिया में ही ऐसी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है। नीपा वायरस का आउटब्रेक हो रहा है, ठीक, उसके बाद डेंगू बहुत ज़्यादा फैल रहा है, डेंगू से होने वाली जो, अ, की डिसीज़ से होने वाली जो लोगों की डेथ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अभी निमोनिया भी बहुत ज़्यादा आप देख रहे हैं इंडिया में, इन्फ्लुएंजा वायरस भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। तो ये सारी चीज़ें इंडिया को फेस करनी पड़ रही है, इसलिए अब इंडिया चाहता है कि सेंटर स्टेज में हेल्थ को टॉक्स में लेकर आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक, तो ये बेसिकली क्या था, हमारा आर्टिकल था। एक पॉइंट जो प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो ये है, this is also the first time there will be a health inter ministerial meeting. ये पहली बार हो रहा है सी ओ पी ट्वेंटी एट में जिसमें हेल्थ मिनिस्टीरियल मीटिंग हो रही है क्लाइमेट टॉक्स में। ये लाइन आपके लिए प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा आपको डायरेक्टली ये स्टेटमेंट पूछा जा सकता है। ठीक है, इसके अलावा हेल्थ, एनवायरनमेंट, फाइनेंस और अदर मिनिस्ट्रीज़ भी ज्वाइन कर रहे हैं इस समिट को, लेकिन पहली बार हेल्थ इंटर मिनिस्टीरियल मीटिंग हो रही है। इस पॉइंट को आप बहुत अच्छे से याद रखिए या इसे नोट डाउन कर लीजिए, प्री पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। होपफुली आपको सारी चीज़ें इसमें समझ में आ गई होगी। ये हमारा आर्टिकल था। That's it for today. Thank you, enjoy.